Hello everyone, good evening and welcome back to my channel. तो जी वीडियो किस दिन का है ये तो आपको नहीं बता पाऊँगी क्योंकि एग्जैक्ट जो डे है वो मुझे याद नहीं है, बट हाँ ये शाम का टाइम है, ये ऑफिस से आ चुके थे और जहाँ पर शायद मेरा लास्ट वीडियो ख़त्म हुआ था ये उसी नेक्स्ट डे का या उसी दिन का हो सकता है वीडियो होगा। तो जैसे कि आपको मैंने बताया था कि जो बैल्कनी वगैरह है वो पेंट होनी थी, ग्रिल वगैरह पेंट होनी थी, तो सारी जो है पेंट हो चुकी है। उसके बाद बारी आती है जितने भी हमारे प्लांट्स वगैरह थे ना उनको उनकी जगह पे अरेंज करने की। तो एक बार ना एक कमेंट भी आया था जब घर का काम शुरू करवा ही रहे थे कि प्लांट्स लाने की क्या ज़रूरत थी, प्लांट्स ख़राब कर दिए घर का जब काम होना था तो। तो ऐसा नहीं है, जब कोई मतलब किसी चीज़ को ख़रीदता है ना तो उसकी केयर भी उसको उतनी ही होती है। आप देखिए एक भी प्लांट हमारा ख़राब नहीं हुआ है, जबकि आपने देखा होगा कि इस वाली जो बैल्कनी है ना इसमें पूरा सामान जो है वो भरा हुआ था, मतलब फुल थी बैल्कनी पूरी। उसके बाद भी जितने भी हमारे प्लांट्स थे ना वो सारे मतलब सेफ़ हैं और हम उनमें रेगुलर पानी वगैरह डाल ही रहे थे ताकि जो है प्लांट्स सूखे नहीं। अच्छा उधर इन्होंने जो है सारे प्लांट्स को अरेंज कर दिया है। मैं रूम पे आई हूँ थोड़ा सा ठीक ठाक करने के लिए। तो ये दूसरा वाला रूम है, तो यहाँ पर कपड़े वगैरह मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ। हमारे पास ऐसा हो रहा है कि मतलब एक रूम में हम लोग शिफ्ट करते हैं तब जाके दूसरे रूम पे काम चलता है। तो इससे पहले जो है हमारा जो बेडरूम था उसमें हम लोग थे थोड़े टाइम के लिए, उसके बाद हम ये दूसरे वाले रूम पे जो है शिफ्ट हो गए थे। अच्छा काम यहाँ पर तक जो है ना ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था। मैं बोल रही थी आपको कि सिर्फ थोड़ा सा जो टचअप होता है ना वो रहता है, तो वो भी होने ही वाला था, हुआ नहीं था। लेकिन मुझे लगा कि सारी चीज़ें बहुत जल्दी से जो है हो जाएंगी, लेकिन जो लास्ट का काम था ना, जो टचअप बाकी था, उसमें बहुत टाइम लग गया। मतलब उसी काम में इतना टाइम लग गया कि हमारा काम जो है वो रात को नौ बजे ख़त्म हुआ है पूरा। और धनतेरस से एक दिन पहले हमारा काम जो है घर का वो कंप्लीट हो गया था। मतलब इक्कीस तारीख को नौ बजे तक हमारा जो घर का पूरा काम है वो हुआ था। तो ये उससे पहले का ही वीडियो है। अच्छा देखिए बालकनी में आपकी लोगों ने लाइट्स वगैरह लगानी शुरू कर दी हैं, काफ़ी अच्छा सुंदर सजा हुआ लग रहा है। और दिवाली आते आते तक तो जितनी भी बालकनी है ना आपको एक भी खाली नहीं दिखेगी, सब में लाइट्स वगैरह आपको दिखती ही रहेंगी। तो हम लोग भी बस यही वेट कर रहे थे कि बस जल्दी से जो है काम वगैरह निपट जाए तो हम लोग भी फिर अपने घर को थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। उसके बाद ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग का वीडियो और यहाँ पर मैं जो है ना पनीर के पराठे बनाने की तैयारी कर रही हूँ। अच्छा बच्चे जो है स्कूल जा चुके हैं और बस यहाँ पर मैं अपने लिए और इनके लिए नाश्ता बना रही हूँ। तो बच्चों को भी मैंने पनीर की ही सब्ज़ी दी थी सुबह और हम लोगों का मूड नहीं था सब्ज़ी वगैरह खाने का, तो पनीर और प्याज के पराठे यहाँ पर मैं बनाऊँगी।
मेरे पास कमेंट्स आए थे कुछ कि दीदी हम आपको अनसब्सक्राइब कर रहे हैं क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं आप वीडियो नहीं डाल रहे हो। तो सबसे पहले तो मैं आप सबसे सॉरी बोलना चाहूँगी कि आप लोगों को इतना वेट करना पड़ा, लेकिन आप मेरी मजबूरी थोड़ा सा समझिए। किसका मन नहीं करता है वीडियो डालने का। मुझे तो खुद ऐसा लग रहा था कि मैं एक बहुत बड़ी चीज़ जो है वो मिस कर रही थी, क्योंकि अभी जो है ना हम वीडियो नहीं डालेंगे ना तो हमें खुद ऐसा लगता है कि लाइफ का एक पार्ट मिसिंग है। अच्छा, घर में इतनी ज़्यादा हालत ख़राब थी इन दिनों कि सच बताऊँ तो खाने की भी फुर्सत नहीं थी। हम लोग तीन टाइम में भी मतलब दो टाइम ढंग से खाना खा पा रहे थे। ढंग से क्या बताऊँ, ऐसे ही बस जहाँ जगह मिली वहाँ पर हम लोग खाना खा रहे थे। बहुत ज़्यादा मतलब हालत ख़राब थी पिछले बीस से इक्कीस दिनों में। फिर भी मेरे मतलब जितना हो सका मैंने वीडियो डाला है, जितना भी मुझसे हो सका, क्योंकि घर का काम देखना, सारी चीज़ें देखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। तो इस वजह से जो है आप लोगों को काफ़ी वेट करना पड़ा। तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए, अनसब्सक्राइब मत करना। और प्रॉमिस कर रही हूँ कि आज से वीडियो कंटिन्यू आएंगे। इस वाले चैनल पे तो मैं कंटिन्यू रहूँगी ही और कोशिश करूँगी कि जो मेरा दूसरा चैनल है नमिता एंड हर फैमिली, वहाँ पर भी मैं कंटिन्यू रह सकूँ। तो उसके लिए तो मैं आपको प्रॉमिस नहीं करूँगी, उसकी मैं ट्राई करूँगी, लेकिन हाँ इस चैनल पे कंटिन्यू रहने वाली हूँ मैं। अभी एक भी दिन जो है व्लॉग मिस नहीं होगा। और कोशिश ये करूँगी कि जितने व्लॉग मैंने मिस किए हैं ना इस बीच में, जितने दिन, तो वो सारी भरपाई कर दूँ मैं दूसरे चैनल पे भी डेली व्लॉग डाल के। तो प्लीज़ अनसब्सक्राइब मत करना, और अगर किसी ने गुस्से में अनसब्सक्राइब कर दिया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना दोबारा से, ठीक है ना। अब आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए चाय वगैरह मैंने बना दी थी और उसके बाद ना यहाँ जो रूम था ना इसका काम सारा निपट चुका था। तो यहाँ पर मैं ना वॉश कर रही थी, थोड़ा सा ना फ़र्श वगैरह धो रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा रेत थी। तो मैंने सोचा चलिए थोड़ा थोड़ा सा क्लीन कर देती हूँ तो थोड़ा ठीक रहेगा, लेकिन वही था वो जो टचअप वाला काम था अभी तक भी नहीं हुआ था। तो यहाँ क्या हुआ, सफाई करने का कोई फ़ायदा हुआ नहीं। मैंने बहुत मेहनत करके जो है पानी भर भर के जो है पूरे फ़र्श वगैरह धो दिए, लेकिन थोड़ी ही देर में ना जो काम करने वाले थे वो वर्कर्स वो आए और उन्होंने फिर से वैसे ही गंदगी फैला दी। तो मतलब मेरी पूरी मेहनत जो है वो मिट्टी में मिल गई थी। और मुझे गुस्सा तो बहुत ज़्यादा आ रहा था, लेकिन यही है कि अपने ही घर का काम था, गुस्सा करके भी क्या फ़ायदा। अच्छा, गुस्सा इसलिए होता है ना कि आप ना बहुत टाइम तक ऐसे गंदगी देखो ना, इरिटेट होने लगता है इंसान की, आपको कहीं जगह नहीं मिलती किसी चीज़ की, ना खाने का टाइम है ना सोने के लिए जगह है। इस वजह से मैं थोड़ी सी इरिटेट होने लग गई थी अभी लास्ट लास्ट में। अच्छा, ये है धनतेरस वाला दिन, मतलब ये कल का वीडियो है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि धनतेरस से एक दिन पहले जो है घर का पूरा काम हो चुका था और अब जाके फाइनली थोड़ा सा जो है राहत मिली थी। तो मैं लग गई हूँ बस अब अपने घर की धुलाई में।
तो हुआ ये था कि सुबह के टाइम ना मतलब धनतेरस से एक दिन पहले ही मैं सोची थी नाइट में ही जैसे नौ बजे के बाद मैं सफाई कर दूँगी घर की। तो रात को तो हाउस कीपिंग वाले मिलते नहीं हैं। फिर वंशिका के पापा ने बोला कि चलो एक काम करेंगे, नेक्स्ट डे हम हाउस कीपिंग वालों को बुलाएंगे, थोड़ा सा हेल्प हो जाएगी। बट किस्मत इतनी ख़राब कि एक भी हाउस मतलब कीपिंग वाले नहीं मिले और जो मिल रहे थे वो दो घंटे के हज़ार रुपये, आठ सौ रुपये ऐसे चार्ज कर रहे थे। बहुत देर तक बैठ के मैंने वेट किया, करीब आठ, साढ़े आठ तक मैंने वेट किया कि चलो कोई आ जाएगा तो मैं, लेकिन जब उन्होंने इतना महंगा मतलब बोला और कोई सवाल ही नहीं उठता है दो घंटे के हज़ार रुपये किसी को देना सिर्फ ये धुलाई करने के। फिर मैं लग गई, मैंने कहा छोड़ो अब जो भी होगा मैं अपना अपने आप से करूँगी, जितना भी हो पाएगा, मैं किसी हाउसकीपिंग वाले को नहीं बुलाऊँगी, क्योंकि ऑलरेडी मैं अपना बहुत सारा टाइम जो है ना ख़राब कर चुकी थी। और धनतेरस वाले दिन और भी बहुत सारे काम थे, हमें शॉपिंग भी करनी थी, हमने भी कुछ भी नहीं ख़रीदा था अपने घर के लिए। तो आ, मैं यहाँ पर सफाई में लग गई हूँ। अच्छा, इस समय ना वंशिका के पापा हाउस कीपिंग वालों को थोड़ा सा ढूंढने गए थे कि कोई एक आधा मिल जाए, लेकिन फिर वो आ गए ऐसे, उन्होंने कहा कोई नहीं मिल रहा है, सब बहुत ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं। तो जब तक वो आए ना तब तक ऑलरेडी मैं अपने तीन रूम धो चुकी थी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये जो जो ड्राइंग रूम है वो मैंने पूरा अच्छे से धो दिया है। हालांकि ये ड्राइंग रूम ना मैंने दो बार धोया है, क्योंकि एक बार धुलने से कुछ नहीं होना था। बीस और इक्कीस दिन की जो धूल मिट्टी थी इसमें वो एकदम से नहीं निकलती। उसके बाद बारी आती है किचन वाले पोर्शन की। तो यहाँ देखिए फटाफट से इसको भी मैं वाइपर की हेल्प से कर दूँगी क्लीन। अच्छा, जैसे जैसे घर साफ़ हो रहा था ना, मुझे इतना ज़्यादा रिलैक्स मिल रहा था ना कि चलो फाइनली अब थोड़ा सा जो है घर क्लीन होने वाला है। लेकिन इन जो दो दिन है उसमें मेरे कमर की जो मतलब हालत हुई है ना, वो मुझे पता है कि मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। हालांकि मैंने अकेले नहीं किया, वंशिका के पापा ने भी मेरी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कराई, बट फिर भी ना आ, मतलब होता है ना कि हस्बैंड लोग कितनी भी हेल्प करा ले, लेकिन औरतें ना, औरतों का काम बहुत ज़्यादा बढ़ ही जाता है, क्योंकि हर चीज़ को अपने ढंग से करना है, हर चीज़ को अरेंज भी अपने तरीके से ही करना है, क्योंकि बाद में तो काम हमें ही करना है। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने मंदिर वाला जो रूम है उसको भी अच्छे से धो दिया है, और साथ ही साथ अभी ये जो दो रूम रहते हैं उनको भी मैं अच्छे से क्लीन करूँगी, लेकिन उनको थोड़ा सा रुक के करूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं धूल कितनी ज़्यादा हो रही है, जबकि ये सोफ़े दो बार मैं ऑलरेडी क्लीन कर चुकी हूँ, ये अभी तीसरी बार मैं इनको क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि क्या हो रहा है ना, हल्का सा सूख रहा है फिर से उनके ऊपर धूल की परत जैसी दिख रही थी। तो बस यहाँ पर जो है मैंने सारे सोफ़े वगैरह कर लिए हैं क्लीन। और मतलब जो बहुत ज़्यादा तो मैं शूट नहीं कर पाई, क्योंकि जो शायद अंदर के रूम थे ना वो भी मैंने क्लीन किए थे, बट नहीं वीडियो बना पाई, क्योंकि क्या होता है ना जब हम वीडियो बनाते हैं ना तो जो काम हमारा एक घंटे में होना होगा वो हमारा दो घंटों में होता है। तो इस वजह से थोड़ा थोड़ा सा शूट कर रही थी जहाँ पर करने को मिल रहा था, कहीं पर मैं भूल भी जा रही थी सच बताऊँ तो।
अच्छा ये देखिए बेड के हालात दोबारा से क्या हो गए थे। तो आपको याद होगा इससे पहले भी मैंने अपना बेड क्लीन किया था, लेकिन ये फिर से जो है बेड की हालत ख़राब हो गई थी। तो मैंने इसको फिर से जो है दो तीन बार अच्छे से क्लीन कर लिया है ताकि सारी धूल मिट्टी जो है यहाँ से हट जाए। और पंखा भी चला दिया था ताकि ये जो बेड है ना ये सूख जाए। तो जल्दी जल्दी से फिर ये सूखेगा तो हम यहाँ पर जो है अपना सारा सामान जो है लेकर आएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने बेड अच्छे से क्लीन कर दिया है और इससे भी ज़्यादा ख़राब हालत दूसरे वाले बेड की है, अभी आपको मैं दिखाऊंगी। यहाँ पर जो है हम दोनों मिलके ही गद्दा भी उठा के ले आए थे कि चलो, हालांकि अभी काफ़ी सारी सफाई मेरी रहती है जो कि बेड के अंदर की क्लीनिंग है वो मैं नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा क्लीनिंग में लग गई तो मेरा त्यौहार ख़राब हो जाएगा, मैं दिवाली तक बीमार पड़ जाऊँगी। तो मैं सोची कि कोई बात नहीं, अभी मैं धीरे धीरे कर लूँगी, फ़िलहाल जो मेरा मेन काम है वो मैं कर लेती हूँ, क्योंकि त्यौहार बिल्कुल सर पे है और काम बहुत सारे हैं। तो बस ये देखिए दूसरा वाला बेड, तो इसके इसके ऊपर ना पहले चादर लगी हुई थी, फिर गद्दे रखे हुए थे। तो जब चादर उठाई तो देख सकते हैं आप कितने बुरे हाल थे। अच्छा कितनी सारी बेडशीट तो मेरी ख़राब हुई है इस चक्कर में, मतलब काम वाम के चक्कर में। बट वही है कि चलो सारी चीज़ें तो आ जाएंगी, बस यहाँ पर ये थोड़ा बहुत मैं क्लीन कर देती हूँ। तो मैंने सारा बेड वगैरह अच्छे से कर दिया है क्लीन, यहाँ पर देखिए। और वो होता है ना, पहले तो समझ ही नहीं आ रहा था कि कहाँ से सफाई शुरू करें, लेकिन जब आप एक बार करने लगते हो ना काम तो फिर ऐसा लगता है कि बहुत अच्छा हुआ हमने किसी और को नहीं बुलाया। अगर मैं किसी और को बुलाती अपने साथ हेल्प के लिए तो उनके साथ भी लगना ही पड़ता, तो इससे अच्छा है कि मैं खुद ही कर लूँ। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, बट ये है कि अपना सफाई से सारी चीज़ें हो जाएंगी। फाइनली रूम वगैरह क्लीन करने के बाद मैं आई हूँ अपनी बैल्कनीज़ में, थोड़ा सा बैल्कनी वगैरह को भी क्लीन कर दूँगी। और बहुत तसल्ली सी मिल रही थी अपना घर साफ़ सुथरा, मतलब बीस इक्कीस दिनों बाद दोबारे से अपना घर देखकर। और वैसे भी रेनोवेशन के बाद तो घर पूरा चेंज हो गया है, तो मतलब बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा था। अभी इतना अच्छा लग रहा है कि बस अभी फटाफट से सफाई हो जाए, उसके बाद घर को डेकोरेट करेंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं, देखते हैं आगे आपके साथ शेयर करूँगी आने वाले वीडियोज़ में। फ़िलहाल तो बस यहाँ पर बैल्कनी वगैरह मैं धो रही हूँ। मेरी खुद की हालत भी आप देख सकते हो कि धूल में मेरे कपड़े भी कैसे हो गए हैं। तो चलिए थोड़ा बहुत तो ये होगा ही अभी, मतलब ये सारी चीज़ें जो है ना धीरे धीरे करके जाएंगी। जितना भी सफाई है एक दिन में तो करना पॉसिबल नहीं है, तो आराम आराम से धीरे धीरे करके मैं करूँगी ताकि मेरी सेहत भी ख़राब ना हो, फेस्टिवल का भी मैं मज़ा ले सकूँ और अपना घर भी क्लीन कर दूँ। तो बस यहाँ पर घर की क्लीनिंग के साथ ही अपने इस वाले वीडियो का भी मैं एंड करूँगी। तो ये था मेरा छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक ले bye bye and take care.